पंख नहीं पंकज बनो, मुक्ता बनू न सीप, दीप बनू जलता रहूँ, प्रभुपद पद्म समेत अथवा गुरुपद पद्म समीप। हाँ, गुरु के समीप पहुँचना, गुरु के समीप और प्रभु के समीप पहुँचना बहुत कठिन होता है। पंके जातः पंकजः, जो पंक अर्थात कीचड़ में उत्पन्न होता है उसका नाम कमल है। किंतु हमें पंक नहीं बनना, किंतु पंकज बनना है, क्योंकि जो कमल बनेगा वह प्रभु के अथवा गुरु के चरणों में जाने का अवसर प्राप्त होगा। इसलिए गुरुदेव ने स्वयं के लिए ही उन्होंने इस प्रकार की भावना रखी है अपने आत्म विकास को लेकर के, मैं पंक नहीं पंकज बनूं। बने ऐसा नहीं कहा, बनूं, क्योंकि मैं स्वयं बनूँगा तो दूसरे भी बनेंगे। हम स्वयं धर्ममय जीवन बनाएँगे अपने जीवन को, तो सामने वाले का भी जीवन धर्ममय बन सकता है, उसके बगैर संभव नहीं। इसलिए स्वयं उन्होंने धर्म को आत्मसात करके और विश्व के लिए भी धर्म का क्या स्वरूप होता है उसको उन्होंने रखा है। जो स्वयं उजाले में रहता है, जो स्वयं प्रकाश में रहता है, वही दूसरे को भी प्रकाशित कर सकता है। स्वयं अंधेरे में रहने वाला व्यक्ति कभी भी दूसरे को प्रकाशित नहीं कर सकता। इसलिए गुरुदेव ने प्रकाश दिया है विश्व के लिए, और उनकी दृष्टि, उनकी भावना, उनकी भीतर की जो विशालता किस रूप में होगी हम अंदाज नहीं लगा सकते हैं। बार बार गुरुदेव की उपासना आराधना करते समय अपने आप को हम ऐसा महसूस करते हैं कि वस्तुतः जो साधना गुरुदेव ने की है, शायद ही हम उस प्रकार की साधना अपने जीवन में कर पाएँगे, क्योंकि परोपकार की भावना के बिना इस प्रकार ये संभव ही नहीं हो सकता।